दो कभी आया नहीं एक जोग बूलता हूँ हाँ कभी सीरियस होने से एक जोग बूलता हूँ ये कभी आया नहीं का तीन देशों से तीन रिप्रेजेंटेटिव आये हैं एक इंडिया से एक पाकिस्तान से एक बंगलादेश से इसमें बाते हो रहे हैं कि किन का ट्रेन कितना लेट चलता है किन का ट्रेन कितना लेट चलता है तो बंगलादेश जो बोल रहे हैं कि देखिए हम लोग के तो हर एक ट्रेन चार घंटा लेट तो चलता ही है इसलिए हम लोग क्या किया जो टाइम है उसे से चार घंटा पीछे करके टाइम टेबिल चपवा लिया इसलिए अभी कोई प्रॉब्लम नहीं हो है तो पकिस्तान बोल रहा है कि हरे आपका इतना कम है लेट हम लोग का तो हर एक चौवीज गंटा लेट चलता है टाइम टेबिल भी चेंज करने का जुरूरत नहीं हुआ तो चौवीज गंटा तो लेट है इंडिया वाले सुन रहे थे बोलो बोलो आप बोलो क्या है नहीं आप कुछ बताए अरे क्या बताओ तुम तुम बच्चे हो अरे नहीं आप आये कुछ तो बोलना चाहिए तो बुले किस्ता मैं आपको सुनाना चाहते हूं बस एक बिचारा था लाइफ में कुछ बन नहीं पाया सब कुछ भी किया वो फैलियर पढ़ाई ठीक से हुआ नहीं हलाकि पढ़ते थे रिजल्ट अच्छा नहीं आया घर में पिता जी माता जी नाराज घर से निकला फिर कुछ काम करने का धांदे करने का कोशिश क्या कूछ नहीं हुआ जो की वो काम लेते थे फेलियर एकदम गैरेंटिड तो ऐसे चलते जाते बिचारा बहुत दुखी हुआ और सोचा कि ऐसे जिन्दगी रहने का रखने का कोई मकसद ही नहीं इसको हम खतम करेंगे I will commit suicide तो अच्छा तो क्या क्या उन्होंने उन्होंने देखा कि डाउन जोधपूर एक्सप्रेस तीन बचकर 55 मिनिट से इस जगा से पास होता है तो उन्होंने आया तीन बचकर 45 मिनिट पर पट्रे पे गला रखके सो गए अब बोलिये क्या हुआ तो बोले क्या हुआ ट्रेन आया मर गया बेचारा बोले वही तो है क्या बोले बेचारा मरा लेकिन ट्रेन पे नहीं क्यों बोले बेचारा ना खाके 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 पढ़के पढ़के मर के वो ट्रेन कभी आया नहीं तो दो कभी आया नहीं दो अगर आते थे तो मालूम पढ़ता था कि तीन कहां है तो लए समझने के लिए दो जरूरी है तो किसी को अगर लए बताना है तो at least you'll have to take two bits के तो मैं दिपक भाई को बोलूँगा कि तीन ताल बजाने के लिए आप थोड़ा सुर मिला ले ले कल ये कितना अच्छा बजा रहता है ना आप सुने ना कल क्या बात है इनको मैं ले बता रहा हूँ one, two, three, four one तो देखिए एक बार से तुने तुने ले पकड़ लिया अभी मैं इसको ले बता रहा हूँ one, two, three, four अब देखिए ये खतम कहां कर रहे है दा, तिन, दिन, ना, excuse me ता, दिन, दिन, दा, धा क्यों खतम कर रहे है क्यों खतम कर रहे है अगर दा, सुला ही मत्रा होता था दा, तिन, तिन, ना, ता, दिन, दिन, दा सुला ही मत्रा बजा लेकिन वो सम्पे आके खतम कर रहे, क्यों? क्योंकि अगर सम्पे ना आए, तो वो साइकल कभी complete नहीं होता है अब एक घड़ी को देखिए, बारा से काटा घुमना शुरू हुआ एक, दो, तीन, चार, पाँच, चार, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा सभी, पॉइंट टच किया, लेकिन बारा तक आएंगे, तब वो साइकल complete होता है अभी एक चीज़ आप देखिए, मैंने जो अभी बोला कि एक कितना दू तक है? दो तक, है ना? तो एक मतलब वन से टू, दो मतलब, टू से, फाइब मतलब, कितना जोड से बोली रहा? जोड से बोले तो जय मतलब निकलता है, लेकिन वह ऐसा नहीं जोड से बोली है, फाइब कितना है? फाइब से सिक्स, अभी जोड से बोली है, नाइन कितना है? अभी जोड से बोली सोला कितना है? सोला से नहीं तो cycle complete नहीं होता है यह समझने वाली बात है सोला मतलब यहाँ पर खतम नहीं होता है तिन तल तिन तल खतम होता है यहाँ पर क्योंकि सोला मिंस सोला से एक तक जारनी that is 16th वही concept लेका इसी लिए सम पे आना ज़रूरी होता है समझ गए कोई भी ताल बिना सम पे आने से वो खतम नहीं होता है अभी एक चीज़ देखिए इनने जो तबले का बोल बजाएं वो है धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा फिर आपने क्या बजाए है आप कोई भी किताब खोली है धा तिन तिन नहीं लिखा रहता है क्या लिखा रहता है ना तिन तिन न लेकिन अपने ना तिन बजाए है अपने धा तिन तिन बजाए है क्योंकि प्रैक्टिकली जो बजता है वो धा तिन तिन नहीं बजता है ना तिन तिन नहीं बजता है लेकिन हमको किताब में पढ़ना पढ़ता है कि अब बजाए फिर से दा दिन दिन तो क्या बजाए बजाए दिन दा तो क्या बज रहा है अभी ना दिन दिन भी बजाए खाली खाली लग रहा है धा तो यह एक information किताब में नातिन तिनना लिखा है एक्जाम में पास करने के लिए नातिन तिनना लिखना है लेकिन practically गाने के लिए धातिन तिनना बोलना है क्योंकि एक्जाम और गाना दो अलग चीज़ है ठीक है आप जब गाने बैटेंगे सामने ये लखड़ी लगेगा डंडा लगेगा तो आपके पास कितना certificates है कोई नहीं पूछेगा भाई गाओ देखते हैं क्या क्रियास किया उसके लिए नातिन तिनना नहीं है उसके लिए इसका कारण क्या है मलूम है जिनों ने तबला बजाया बजा के हम लोग को एकदम पागल कर दिया जो उस्ताद लोग पंडित लोग उन्होंने कभी किताब नहीं लिखे और जिनोंने किताब लिखा नहीं के तबला हमको सुनने का मौका नहीं मिला ज्यादा इसलिए ये gap रहे गया this is a practical art आप दादर का दादर का ठिका धाधिना ना तिना जब को इचे आप यह लेकिन बचता नहीं दादर का ठिका स्हेम चीज़ कहरवा का ठिका धागे ना तिना कदिना दागे ना अब एक भी गाना हमको बोलिए जिसमें ये धागेनाति नक दिना बजा है कहरवेक ठेका एक भी गाना इतना बॉलिवूड में इतना इतना गाना कि मैं गाऊंगा एक गाना अब धागेनाति नक दिन बजा है ठेक है कुछ तो लोग धागेनाति नक दिन जनन्दा करें नहीं कुछ तो लोग शुरा बढ़ा ही है इनको नहीं होता है यह जब होता है यह जब होता है ठीक है वो चेंज करते हैं मैं एक चीज़ आपको बोलता हूँ मेरे गुरुजी बोलता है कि दुनिया का जो पाँच बेसिक एलिमेंट्स है आग, भूम, आकाश, पवन, पानी यह पाँच जो एलिमेंट्स है पंच तत्त्व जिसको हम बोलते हैं आग मतलब दफायर जो कि अंदर जलता है कि खा जाएंगा, ऐसे रियास करेंगे कैसी वो मेरे मुझ से अच्छा बेतर गाते हैं देख लेंगे वो 10 गंट रियास करेंगे तो मैं 12 गंट करूंगा वो 24 गंट करेंगे तो मैं 26 आवर्स करूंगा यह जीद पवन, पवन means the year, year means the energy जो आपको उड़ा के लिए जाते हैं जो energy, that is पवन काम करते जाना है, करते जाना है, थकना नहीं, पवन चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है पवन, भूम, भूमी is the symbol of tolerance, acceptance इतना कुछ हमें इतने लोग चल रहा है, कोद रहा है, इतने बड़े-बड़े बिल्डिंग बन रहा है, लेकिन भूमी सब सह रहे है जो सहन शिलता, that is also a quality of musicians आग, भूम, आकाश is the imagination, कलपना, आकाश कुछ भी कलपना करे, कोई एक दिन बैटके सोचा था कि पंची उड़ा है, हम क्यों नहीं उड़ पाएंगे, उसी से आज़र इरुपलिन बना तो किसी का कलपना में आया था कि मुझे उड़ना है, तो कलपना is such necessary thing और पानी, पानी means, जिस पात्र में आपको रखा जाए, उसी शेप लेना सब के साथ, आपको कैसे जरूरत है, उसी तरह मिलना तो सहनशी लता, भूमी, is a very important thing यह तबला वो बज रही रहा था, कुछ वैर में प्रॉबलिम हो रहा है हमने हस लिया, तो भूमी में प्रॉबलिम हो रहा है, इसको सहना चाहिए, ठीक है, देख लेंगे give him some time, give him some time, okay, ठीक है, कर लिजी आप नहीं तो, अगर क्या बोलते है, इंटॉलरेंट अगर हो जाएगे, सब कुछ तो आप जैसे चाहेंगे, वैसा है नहीं होगा दुनिया में, इसको मानना है, उसको accept करना है, this is बड़ी बात, तो अभी देखिए, हमने सह लिया, अभी आवाज आ गया, बजाएगे, आया की नहीं, थोड़ा सहने से क्या होता है, थोड़ा महस लिया, कि माइक चलने ही रहा है, इस महसी का भी क्या है, हस तो तब लेना च है जब मैं जोग बोल रहा था, माइक में तो कोई जोग नहीं है, sound है, बजाएगे, अब मैं गा रहा हूँ, कुछ तो लोग कहेंगे, कैसे लग रहा है, मुझे तो बखवास लग रहा है, अभी ये कहरवा का ठीका लिखा हुआ है, कहरवा मतलब किताब पढ़के अगर कुछ तो लोग कहेंगे लोगो का काम है कहना, छोड़ो बेकार की बातों में, कहीं भी इतन जाए रहना कुछ तो लोग कहेंगे तब देखी ये मज़ा कितना आया, लेकिन ये ठेका किसी किताब में ने लिखा हुआ है एक भी किताब हमको लाके दीजिए जिसमें तो इसको सुनके ही सिखना है, और क्या है? तिन ताल, धा धिन धिन धा, धा धिन धिन धा, अभी करेट कर लिया, धा तिन तिन ना ता धिन धिन धा अगर एक गंटा भी ऐसे बोलेंगे आपको लगेगा क्या वक्रा है लिकिन अगर हम बोलेंगे लिकिन अगर में नगर में बेंगेड़ और लेकिन क्या है इसमें थोड़ा प्यार में दिपक भाई को पहले बोलुङा कि आप ऐसा एक ठेका बजा है जो सुनके सब चले जाए कि आपका तबला नहीं सुनना है सबसे खरब कि इतना खरबा बजा सकते हाला कि वो आपके चैलेंज है इतना बुरा ठेका बजाएंगे कि लोग बोलें कि बाप रही ये भी ठेका है क्या और उसके बाद ऐसे पांच ठेका बजाई है जिसे लोग को रो पड़े क्या बात है क्या बात है सुकुन पहुँच गया दिल में बजाई तिन तल तल क्या बात है लग रहा है क्या ताल मला बज़ रहा है यह किताब में लिखा हुआ ठेका दा दिन दा दा दिन दा ना तिन तिन ना अभी तेटे दिन बजा ही है और भी बुरा लगगा देखिए ना तिन तिन ना प्लीज बहुत सहलिया अभी जैसे के आप बजाते है वैसे बजाईए जितना कितना मिठा इसका आवाज है देखिए अभी सेम चीज वाँ कर बजाए दादा गेना देना गेना दाक्षिदेन देन्दा दा दिन्देन्ना गेना दाक्षिदेन्दा दिन् दिन्ना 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 दिन्क दिन्क दिननक दिन्ना अभी आप बोलिये तिंताल बज रहा था कैसे लग रहा था इसको समझना है ये जो सुर बज रहा है ये ठेका नहीं बज रहा है इसका ठेके का सुर इसके मन में He is singing the ठेका He is singing the ठेका Otherwise वो सुर मन में ना होने से ये बज नहीं पाता है मैं तो musician मैं बजाता नहीं हूँ लेकिन मन में उस सुर होना है तो आज से जब हम ठेका पढ़ेंगे कि तींताल का ठेका बोली है नहीं बोलेंगे बोलेंगे पढ़ी एकस बार एकदम पयास लगेगा कि बज रहा है ये जो modulation है ये जो modulation that comes from the बाया only that comes from the बाया only and that is the uniqueness of Indian percussion instrument दुनिया में second कोई instrument तबले के सिवा आपको मिलेगा ने जिसमें धेन आते के धेन धेन देन आते के ये धेन आते के ये बज़ा पाएंगे आप ड्राम लेकर कोशिश कर लीजिए कुछ भी दर्बुका लेकर जेमबे लेकर काहन लेकर आप बजाईए ये नहीं आएगा कुछ हद तक हाँ ड्रोल पे ये खोल पे आता है श्री खोल जो है इसमें आता है कुछ हद तक और ड्रोल में ये जो intonation का change हो रहा है वो तबले में सबसे ज्याद हाँ that's why tabla is the most popular percussion instrument all over the world क्योंकि ये जो प्रेम है देन आतर के देन तो बजा ये थोड़ा जपताल का ठेका कल भी ये जपताल बजा रहे थे बहुत अच्छा ठेका सखी मोरी रूमे जुम्पाई लबाजी देन आतर के देन देन देके जपताल बज रहा है कि लेकिन कुछ कायदा रेला टुकरा चक्रदा नहीं बज रहा है लेकिन आनन्द आ रहा है इसको समझना है ठेके का सूर आप म्यूजिक कर रहे हो आपको जिन्दगी भर में आपको गाना पड़ेगा तबले के साथ लेकिन ये जो म्यूजिकल फिलिंग है और इंप्रोवाइस भी कर रहे है ये जैसे कि मैं गा रहा हूँ कि अब थो बजाए तीन ताल जागो मोहन प्यारे जागो मोहन प्यारे सबसे पुराना और सबसे ट्राइशनल बंदिश अफ भाइरो देखिए मैं गा रहा हूँ सेम बंद सेम लाइन जागो मोहन प्यारे जागो मोहन प्यारे जागो मोहन प्यारे जागो जागो मोहन प्यारे जागो जागो मोहन प्यारे जागो सावरी सुरत मुरे मन प्यारे जागो मोहन प्यारे जागो सावरी सुरत मुरे मन भाव सुन्दर लाल हमारे जागो जागो मोहन प्यारे जागो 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 मोहन प्यारे जागो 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 मोहन प्यारे जागो मोहन प्यारे जागो कवर सुरत मोर मनभाव सुन्दर लाल हमार जागो मोहन बंदैशी गाया मैने, ना कोई तान गमा भभा भभा, माल अंई तर बया यह सब क्रिया है एक क्रिया नामे क्रिया कर्म में रहता कविरदास जी बोले है मों को कहा डूढ डोरे बंदे मैं तो तेरे पास में उसमें बोल रहा है कि नामे क्रिया कर्म में रहता क्रिया कर्म में कुछ नहीं है क्रिया कर्म है कुछ activities करना पड़ता है कि गाने के रीत है लेकिन बंदिश बंदिश is the song हम गा रहे हैं जब तो उसमें गाना होना चाहिए कोई सितार बजा रहे है कोई सितार बजा रहे है कोई संतूर बजा रहे है कोई वाइलिन बजा रहे है और मैं क्या कर रहा हूँ मैं गला बजा रहा हूँ, ऐसे बोल रहा हूँ मैं क्या बोलता हूँ हम गा रहा हूँ वो सितार बजा रहे है, वो संतुर बजा रहे है मैं गा रहा हूँ, मैं गला बजा रहा हूँ गला भी मेरा इंस्ट्रुमेंट है लेकिन ऐसा हम नहीं बोल रहा है क्यों? क्योंकि इसमें गाना है शब्द है शब्द जहां पे है voice can only produce that voice is the only instrument which can produce simultaneously words and the music दुनिया के कोई instrument नहीं होता है तो हम जब गार हैं तो उसी शब्द को हमने इगनोर कर रहे हैं शब्द कोई बात नहीं को राग ठीक रहो शब्द कुछ भी बोलो अरे यह क्या है vocal music के uniqueness है कि इसमें शब्द है अभी वही ठीका बजाओ मुहन जागो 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 तो प्याद को जागो जागो शब्द अगया जागो महन प्यारेर बच्चे सो रहे हैं तुम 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 प्यार से बोलो जागो मोहन प्यारे जागो मोहन तो uniqueness इसमें है कि शब्द है हम कंठ में इंस्ट्रुमेंट नहीं कर रहे है कंठ में गाना गा रहे है तो शब्द और उसका improvisation जैसे कि ये तीन ताल के ठेका में किया दा दिन दिन दा वैसे हमारे है जागो जागो मोहन प्यारे सावरी सूरत मुरे मन भावे सुंदर लाल हमारे इसमें कोई भाव नहीं है जागो मोहन प्यारे सावरी सूरत मुरे मन भावे सुंदर लाल हमारे जागो मोहन प्यारे जागो मोहन प्यारे जागो सावरी सूरत मुरे मन भावे सावरी सूरत मूरे मन भावे सुन्दर लाल हमारे जागो जागो ये चीज ये बंदिश का शब्द इंप्रोभाइस करके बोलना भी गाना भी और उससे क्या होगा मालूम है तबले का ठीका ठीक हो जाएगा देंद देंदा क्योंकि उसमें प्यारी मैं डाल रहा हूँ शब मैं जागो मुहन प्यारी सावरी सूरत मूरे मन भावे सुन्दर लाल हमारे प्रात समय उट भानू दित भयो ग्वाल बाल सब भूपत ठारी उठियो नंद किशोर जागो इसमें क्या होगा आपकी बोलने में बात जब करेंगे उसमें भी एक अपनापन पैदा होगा जब आप बाते करेंगे ना उसमें भी एक सुर रहता है नहीं तो अगर मैं ओ आज आपसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हुआ आपने आया मुझे बहुत अच्छा लगा तो क्या बोल रहे हुए क्योंकि इसमें कोई अपनापन नहीं है अरे कहां गयते हुआ बैटो बैटो वाह बहुत दिन बाद मिले हरे तुम्हारा तवियत कुछ ठीक नहीं देख रहा है क्या बात है तो हम जो बोल रहे है उसमें देखो इसमें मॉडिलिशन है क्या हुआ हुआ तुमारा क्या हुआ तुम्हारा यह नहीं नहीं बज रहा है ये जागो मुहन प्यारे इसको हम क्लासिकल बोलकर सर्टिफिकेट भी मिल जाता है कभी प्रयाक से मिलता है कभी कर्णिया कुमारी से मिलता है म्यूजिक क्या है जागो प्यार जागो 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 प्यार जागो ये अपना पन ये प्यार तुमको गाने में देना पड़ेगा नहीं तो टाच नहीं करेगा और मैं एक चीज़ समझता हूँ कि अगर किसी का दिल छुना है तो वो दिल से ही छुआ जा सकता है कोई टेकनिक से नहीं होता है तो अपने गाने में अगर आपके खुद की दिल का खुद की एमोशन्स का कुछ पार्ट उस पे आप मिला के सारफ करे तो वो सिधे दिल में पहुचता है नहीं तो टेकनिक में मैं इसको प्यार कर रहा हूँ वो पिश कैसे हो तो क्या कर रहा हूँ यह हाथ इसके पीट में मैं ऐसे कर रहा हूँ that doesn't mean कि हाथ ऐसे करने प्यार होता है this is not प्यार मन का लगाव होना बहुत ज़र ज़रे बहुत दिन बाद मिले तो गाना भी जागो महन प्यारे यह शब्द नहीं है शब्द में प्रान पतिष्ठा करना पड़ता है तबले धा दिन दिन दा दा तिन दिन दिन में तिन ताल नहीं रहता है तिन दिन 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 में रुपक नहीं रहता है उसमें प्रान प्रदिष्ठा करना पड़ता है और वो प्रान खुद की प्रान से प्रदिष्ठा होता है खुद की सरेंडर से खुद की जुकाओ से यह जुकाओ that is the very important thing I have noticed here कि सब जो students है जब मिलते है परणाम करते बड़ो को that is the important thing of Indian music क्योंकि हमारे जो movements है वो भी जुके हुए है गामादेसा movement में भी जुकाओ है सब देखें बेंट बेंट आरे पहले आप that is the Indian philosophy surrender कि नहीं आपकी सेवा में उस्ताद आले अकबर खाँ साब जब तक बजाए announcement करते कि रागश्री आपकी सेवा में ये जुकाओ रागसंगित के चीज़ है उसी से प्यार बढ़ता है उसी से अपना पन होता है लगता है कि हाँ ये गाना मन में आनन दिया मन को touch किया याद रखेंगे तबले में भी वही है ताल को इसलिए समझिए सूर को ऐसे ही समझिए ताल की ठेका को ऐसे समझिए कोई भी गाना देखिए कि इसमें क्या detailing है क्योंकि this is a musical language आप जपान से भी गाना लेके आए उसको आप you can decode with these 12 alphabets ये सिखना ही सबसी बड़ा सिख्षा है कि कैसे हम कुछ भी गाना ले उसको decode कर सके कुछ भी गाना वही जो सीक रहा है और जो सुनके गा रहे उसमें फरक है कोई-कोई लोग है देखना कि बहुत अच्छा नकल उतारते है कि एक कोईल की आवाज नकल कर लिया शेर की आवाज नकल कर लिया उसके साथ हम लोग गाना गारे उसके क्या फरक है वही मैं वो शेर की आवाज नकल किया मैं लता जी का गाना नकल किया वस वही फरक है वहाँ पर आप स्टक मत हो जाएए आपके आँखे खोलिए and believe it you have the immense power within yourself to conquer the world अब कोशिश करके तो देखिए कोशिश करके तो देखिए हम लोग पहले समझाता है तुम से कुछ नहीं होगा तुम क्या कर पाओगे आप सब कुछ कर पाओगे लेकिन कोशिश करके देखिए बीना कोशिश करके छोड़िये मत आज समझा कि एक गाना मुझे पूरा डिटेलिंग स्वर से समझना है तो उसके लिए कोशिश करें जहां पर प्राब्लिम हो यह पर इतने सारे प्राफिसर से आप तो स्वर्ग में रहते हो गाने बजाने का इतने सारे गुरु हो है आप उनसे पूछे कि यह जगा क्या एक्सेक्ली मुझे स्वर मालूम नहीं पर थोड़ा हमको गाइट कर दीजी उनसे सिखिए उनसे पता किजिए तबले का ठेका इसमें कैसे प्यार आपको मिल सकते और इसलिए पढ़ना ठेका पढ़ना बहुत जरूरी है आप फॉर्चुनेट की दीपक भाई जैसे इतना अच्छा बजाने वाला बजा रहे हर वक्त आपको ऐसे तबला बजाने वाला नहीं मिलेगा आपको तो आप उसको भी गाइट करना है भया ठेका बजा रहे है लेकिन मुझे थोड़ा देन ना देन देन ना देन देन ना ये भी उनको समझाने के लिए आपको वो ठेका पढ़ने का भी हैविट करना चाहिए ये कोई किसी को आप डॉमिनेट कर नहीं रहे क्योंकि ये एक जमाना था हम लोग म्यूजिशिंस लोग तबलिया को पीछे बिठाते थे इतना अच्य अच्य रिकॉर्डिंग सब उस्ताद फलाने पंडित फलाने का निकला है लेकिन उसमें कौन तबला बजा है उसका कोई आप राजन सेजन मिष्णा जी का एक बिलासकानी टोड़ी मैने से सुना बह बहुत अच्छा लेकिन ठेका सुना क्या क्या ठेका बजा कैसे बजा तो एक complete learning होना चाहिए इसको आप करते रहे and I can guarantee यह अगर करेंगे तो आपके नजीरिये में एक फर्क आएगा मुझो मैं बोल रहा हूँ कि सच के तरफ थोड़ा एक स्टेप आगे जाएंगे और बाकी तो यहां तो सिखने को मिली रहा है सबसे पूझ के कितना हो सके ले लीजिए और घर पे जाके इसको कीजी जैसे कि बजार जाके सबजी खरीदना लेकिन पकाना खुद को है है ना को आलू तो सब खरीद के लाते हैं लेकिन कौन फ्राई खाएगा कौन उसका सबजी बना के खाएगा यह तो जो पकाएगा उसको मालूम है तो सिख आप सब रहे हो लेकिन कैसे आप करोगे it depends on your मेहनत, your लगाओ ठीक है, बहुत बगबग कर लिया, आपको बहुत बोर किया, thank you for tolerating me for such a long time और मेरे बहुत बहुत शुब कामने आप सब के लिए बहुत अच्छे आप काये कुछ मेरे लिए वारता आ रहे लग रहे है हाँ शुश्मिदा जी मुझे बोल रहे है कि आपको अगर मन में आप जो सामने बैटे हो कुछ अगर मन में कुछ questions है, कुछ पूछना चाहते हो you can ask me मुझे अगर जब आप मालूम है I can try to answer ऐसा नहीं कि सब पृष्ण का जवाब मेरे पास ही है जो बोलता है कि मुझे सब मालूम है मुझे कुछ नहीं actually मालूम है अप आपको मन में जो question है अगर कुछ है तो आप प्लीज कृपय आपका हाथ उठाईए और पूछिए अगर मेरा जितना सा थोड़ा सा जिन गुरुओं का जितना अशिरवान मिला उससे अगर उसका अंसर है तो I'll try to describe नहीं तो याद रखेंगे आपका question पूछ के सिख के आपको हो अम कौन वे करेंगे अब बोलिया किसी को कुछ पूछना है तो पूछिए प्लीज I'll be more than happy if you all ask something to me बोलिया कुछ भी Please, please, please microphone लेए पहले आपका नाम बताईए Hello Hello प्रे नाम सर मेरा नाम पुछपराज दिवांगन है आपने जैसे सुरो को पहचानने के लिए बताया कुमल रिचब सा शुद्ध दहवद जो भी तो बारा सुनों को पहचानने के तरीके के लिए कोई अभ्यास अभ्यास हाँ अभ्यास यह है पहले सा को आपको पता करना है कि तान पुरा सुनना है फर्स्ट और खुद को पूछना है के पंचम का है तो अगर सा यह है तो सारे गाम यह मन में गाना है फिर पा अपको मिलेगा अभी कुमल धहवद तो आपको देखना है कि पंचम और शुद्ध धहवद इसके दोनों में कुमल धहवद है है ना? पंचम से थोड़ा उचे और शुद्र दहवत से थोड़ा नीचे यह दो स्वर इसके बिच में पाधा पाधा दाधा बार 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 गाह के एक एक स्वर को कानमे तांप्रों के साथ सुनके उसको रेजिस्टर करना पड़ता है बार बार लंबा करके बोलिये एक-एक सवर, जैसे कि आप पहले दिन इनिवेसिटी आए, क्लास में आपको बारा दोस्त मिले पहले दिन ही बारा का सब का नाम आपको मालूम नहीं, मतलब याद नहीं रहेगा, लेकिन पूरा एक साल क्लास करने के बाद सबका नाम, सबका चहरा तुमको मालूम है क्यों? You have spent time with your friends तो ये बारा स्वर तुम्हारा बारा दोस्त है इसके साथ तुम जितना time spent करोगे, समझ के कि मैं कुमल दहा भी गा रहा हूँ इसके लिए कुछ हद तक help करता है harmonium अगर confusion हो रहा है, तो harmonium बजा के सुनो कि धाइवत का स्वर कैसा है फिर बंद करो तानपूर के साथ गाओ but never ever sing with harmonium कि मैं play कर रहा हूँ और गा रहा हूँ उससे हम dependent बन जाते हैं harmonium के उपर तानपूरा के साथ ही रियाज हो ना है लेकिन अगर कर भी confusion हो किस कुमलदा का एक जगा मुझे मिल नहीं रहा है तो बजा के सुनो कि अच्छा ये तानपूरा बज़रा है ये बज़रा है और कुमलदा तो ये साथ धा साथ सा की respect से तो उसे सा को reference मानके उसको समझने का कोशिश करना है हर एक स्वर के लिए अगर practice करोगे तो तुमको उस स्वर का समझ आएगा ठीक है और कुछ अब सब ने समझा मैंने क्या बोला क्योंकि सा का reference is बहुत important क्योंकि अब देखिए अब देखिए प्तान पुरा नहीं है कुछ नहीं है मैंने बोला आपको मध्धियम गाने के लिए अब बुला रहे क्या मध्धियम सा बोलिये पहले पिरना मध्धियम आएगा अगर साको अगर हम मानेंगे तो बाकि रेगा मापा धानी तब आता है कि सा तो सारेगा मापा धानी सा सारेगा मापा धानी सा सारेगा मापा धानी अब कुछ भी सा मानी है तो उससे सारेगा मापा धानी तो रेगा मापा धानी बाकि छह स्वर जो है वो सा से पैदा होता है इसलिए सा को बोलता है शड़ शट ज बाकी छेस स्वर का जिस स्वर से जनम होता है that is सा तो सा ये है तो सा मिल गया अब इस साई मुझे जाई मुझे जाई मुझे तो सा को सुनो, उसके साथ बाकी स्वरों का संपर्ख समझो, और बहुत दपे, दो चार बार, पांच बार नहीं, दो चार हजार, दो चार लाक, गाते गाते, क्योंकि, अगर मुजिक तुमारा प्रोफेशन बनने जा रहे हैं, तो at least you will have to devote eight to nine hours, because किसी का कुछ प्रोफेशन हो, तो उसमें नौ गंटा, आठ गंटा काम करना पड़ता है, कोई नौकरी भी करो, दो गंटा करेंगे उससे, आपको salary नही मिलेगा, आपको आठ गंटा काम करना पड़ेगा, at least, अभी आईटी में जाओ, काम का कोई time का को हिसाब नहीं, बारा गंटा भी करना पड़ता है, तेरा गंटा भी काम करना पड़ता है, तो when you are planning to be a musician, you ask yourself, how much time I am devoting to the subject, at least eight hours, वर्ना करो मत, don't waste your time, do something else, but if you have the fire, आग, उसको करो, ठीक है, तब जाके, करके मालूम पड़ता है, और बोलो, बैटो, thank you, thank you sir, नमस्कार, नमस्कार, अब कैसे हो, आ गया, हाँ, सादर चरणसपर्श, मेरा नाम विकास कुपता है, और कुछ दिनों पहले ही मैंने आपका आशिरवाद मिल जाए सुनके, तो बहुत बड़ी आपकरिपा होगी, thank you, thank you, thank you, तो मिलना हो गया, तो बोले, question क्या है, अगर कौशिक द्वनी, अगर आप सुनना, आज हम लोग को सुनना है, कौशिक द्वनी, अच्छा, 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 दो मिनिट बंदीज गा के सुनाता हूँ, जी, जी, कौशिक द्वनी, बस, दो मिनिट, क्योंकि उन्होंने पैट सिप पूछा, इसलिए, आयो डिबसंत नवल रंग लायो, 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 कुसुम कलियों से सब बन सजायो कुसुम कलियों से सब बन सजायो आयो रिमसत आयो आयो बसक आयो रिमसत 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 आयो करें कि और से तंड साथे तंड समगने ard или के आरोगभा डाने भी लोगी ज challenging... सुगंद बहायो हर की नर नार कलूल मचायो हर की नर नार कलूल मचायो आयो दे बस नवल रंगलायो आयो दे बसादू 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 नवल रंगलायो आयो द आयो आयो मसंत नबल रंग लायो कुसुम कलियों से सब बन सजायो आयो डिर आयो डिर आयो डिर आयो डिर करके हैं सुच में दिदी बहुत अच्छा लिखती है लिरिक हिंदी में वो कविता के इनका किताब रिलीज हुआ था और हमको बोले के तुमको एक मेरे कविता में सूर करना है कंपोस करना है और वो मैंने किया था इनका एक कंपोजिशन कंपोस किये थे उसके साथ ये गाना दोनों मिलके दिदी ने वो लिरिक गाई थी जो कंपोजिशन और उसके दाथ में ये आयोरी बसंद गाई थे अगर मौका मिले टाइम मिले यूट्यूब में इसको मिलता है बावरा करके एक बाच सुनके देखना है शुषमेदी बहुत अच्छे गाई है उसके साथ मेरा ये कौशिद्व नहीं कबर मिछा है अब कुछ प्रश्न कोई गाने का रिकुस तो नहीं है ना थैंक यू बोली आ गया हलो हाँ हलो सुर प्राम नमस्कार sir I'm not sure मेरा नाम पुषकर है क्या है पुषकर अच्छा बोली sir I'm not sure that I would be able to make you understand my point or not but I will try to do it please please do that sir my question actually voice culture and voice modulation को लेके आए तो और ये question जो डवलब हुआ है वो मैंने आपका अज़जी के साथ एक वीडियो देखा था शूदी नंदन का जिसमें आप लोगों ने गजल और ठुमरी classical ख्याल गायन सब कुछ साथ में गाया है और उसका अंदास अलग-अलग बताया है तो if we would request you to tell us की एक शब्द को अलग-अलग अंदास से कहें तो आप वो चीज करके तुरन बता देंगे लेकिन वो चीज हम कैसे डेवलाप करें समझ माया है you can, you could make your point very clear ठीक है? मैं बोल रहा हूँ प्लिस बैठे है ना कोई बात नी उनोंने बोलाए कि voice culture, voice modulation हम कैसे करें इसका फर्स जो point है यू मैंने आपके साथ discuss किया कि you'll have to understand the lyric first understand करने के बाद you'll have to realize the lyric समझने के बाद जो अनुवव आता है उससे feeling आता है जैसे कि मैं अभिनाय कर रहा हूँ कि मेरा भूक लगा है तो मैं जो ऐसे बोलूँगा और जब मेरा सचमूच भूक लगेगा तो जो मैं बोलूँगा उसमें modulation का फरक आता है modulation का फरक आता है so whatever you are singing the lyric क्योंकि गाना जो है अब गजल बोलिये, भजन बोलिये ठुमरी बोलिये, खयाल बोलिये उसमें आप जो गार है that is the lyric बिना lyric का एक गाना नहीं हो सकता है when you are singing then you have to have to sing a lyric otherwise that will be alap तो lyric को समझना है और you will have to think that the word you are singing that you are telling to your audience कि आयोरी बसंत नवल रंग लायो ये बसं जो आया पहले आपकी मन में आया बसं जो आया बहर जो आया है वो आपके मन में पहले आना चाहिए तब जाके आपका voice उसको बताएगा कि इसको कैसे हम बुले जैसे आप किसके उपर बहुत गुसा हो गए ठीक है मारूंगा कान के नीचे एक जपड़ तो modulation मारूंगा कान के नीचे एक जपड़ modulation कैसे आया वो feeling अंदर में जो आपके जिसको हम बोलते है जो क्रोध उसी से आपका modulation आया है ना तो पहले वो lyric fill करना चाहिए तब जाके आपके अवाग गले से वो चीज़ आप खुद हर रोज improvise करते हैं अब देखिए कि आप गए कुछ request लेकर पिता जी के पास कि मुझे एक किताब खरीदना है पिता जी ओ किताब मुझे बहुत जरूरी है ऐसा नहीं है कि एक बार बोलने से पिताजी ओ किताब जरूरी है चलो दुकान से लेकर नहीं देता है कि किसी भी पिताजी ने कभी नहीं दिया पिताजी ओ किताब जरूरी है अच्छा ठीक है मुझे याद दिलाना मैं ले लाके दूँगा उसका मतलब पिता जी तुरंट भूल गए याद दिला ना है फिर पिता जी वो मैंने बोला था ना आपको, हाँ क्या बोला था बेटा वो जो किताब कौन सा, ओ अच्छा अच्छा चाहा किताब किताब, वो पिता जी मुझे चाहिए ठीक है, ठीक है, मैं कल ओफिस से आते वक्त लेका हूँगा, भूल गए दूसरे दिन आते वक्त, हाँ पिता जी क्या हुआ, मैं कब से आपको बोल रहा हूँ कि वो किताब दीजिए, मुझे एक्जाम है सामने, ओ अच्छा एक्जाम कब के है तुमारा, दस तरीको ठीक है, ठीक है, फिर भी भूल गया, तिसरे दिन पिता जी आप क्या कर रहे है, नहीं अभी तोड़ा अग बार, अग बार छोड़िए मेरे साथ चली किताब मुझे खरीद के दीजिए, क्योंकि तो किताब ये दीजिए ये ही बंदिश है, बंदिश है कि किताब दीजिए, इसको आप इंप्रोवाइस करते जा रहे है, इसको आप इंप्रोवाइस करते जा रहे है, अगर आप समझे वो किताब बंदिश, आप खुद करते हैं, लेकिन गाने के वक्त हम सोचते है कि यह मुझे सीखना है यह किताब देने के लिए आपने कौन सिखाया आपको the situation आपको सिखाया तो बंदिश जो आप गारे उस situation में आप खुद को डालिए फिर देखना आप से जिसका आप सुनके बहुत आपको आनन्द आता है कि वाह यह इंपरिफियन बहुत अच्छा हुआ उससे कई होना बेतर आपका होगा और voice modulation voice culture means the variation of loudness of intensity of voice कि बहुत अस्ते धीरे कोई बहुत मतलब सुनो किसी को बलना माद बस तुमको बल रहा हूँ जो यह भी एक voice है अरे कहा जा रहे हूँ बैटो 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 यह भी एक voice है ओफ बाप रे आज दिन क्या भी ता यह भी एक voice है क्या ऐसा क्या यह भी एक voice है this is voice modulation इसको खुद को बोल के समझना है कि आयोरी बसंत नवल रंग लायो आयोरी बसंत नवल रंग लायो कुस्म कलियों में कुस्म कलियों कितना नाजुक सी चीज़ है कुस्म कलियों से सब बन सजायो आयोरी बसंत ताहा क्या अच्छा लग रहा है, लाल, पिले, हरे, कितने कलिया, मौसम भी कितना, उतना गर्मी भी नहीं है, ठंड भी नहीं है, क्या बात है, तो अकर एंजाए करें, तो गले से जो expression निकल रहा है, वही modulation है, इसको समझें और इसके अपर ध्यान दीजिए, जोर और धीरे, ये दोनों का balance, कौन सी जगा हम जोर से बोले, लेरिक क्या डिमान कर रहे हैं, उसको आप अगर सोचेंगे, तो modulation, improvisation खुद बखुत आएगा, लेकिन, खुद के अंदर ढूनना, ढूनना, the introspection, which I was mentioning earlier, कि अंदर ही सब questions का जबाव है, you ask yourself, you will get the answer, ओके, और बोलिया, हाँ, बोलिया, प्लीज, अगर question नहीं है, तो मतलब, चलो, lunch के time हो रहा है, अभी भी बख रहा है, बोलिया, प्लीज, गुरु जी साइधर प्रणाम, जैसे कि कल आपके प्रोग्राम में मैंने देखा, कि आपने, लाइकारी, आप लाइकारी का रहते हैं, लाइकारी के बारे में मुझे कुछ हो, अच्छा, लाइकारी के बारे में मतलब, लाइकारी के मतलब, लाइका एक equal distributions होता है, कि 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, या 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, equal distributions है, कि 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, यह distributions है, यह distribution को अगर हम improvise कर, इसको थोड़ा हटा कि दे लाइके, 1, 2, 3, 4, यह 1, 2, 3, 4 ही में बोल रोके लो, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 इस लेकारी 1, 2, 3, 4 को आप देखें आप कैसे बाठ सकते हैं चारी मात्र में 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 1, 2, 3, 4 देखना है वही आप के से देखने वाले चीज नहीं है जब आप के बंद होता है तब देखना शुरू होता है ठीक है? Thank you और परनाम बुली आप कुछ सोचके रखिये प्लीज गुरू जी मैं महेश शुपाद है आचा महेश जी गुरू जी अकसर ऐसा सुनने को मिलता है कि जैसे दरबारी है उसका गांधार है और काफी का गांधार बाहर का गांधार इसको हम कैसे समझे इसके लिए देखिये एराक को सीखना है समझना है जैसे के जैसे के गांधार तो गांधार है नाक तो नाक ही है आपके नाक जैसे है इनका नाक एक जैसे नहीं है arrangement एक ही है किसी के नाक एक जैसे नहीं है तो गांधार सभी में हैं लेकिन उसको closely observe करना है उसको closely सीखना है कि गंधर कैसे आ रहा है that is not actually गंधर that is the सूर अफ गंधर not स्वर अफ गंधर ये फरक समझना है एक सूर का एक स्वर का स्वर है सागा मापा सूर है सागा मापा तो गंधर कुमलगा सारे कुमलगा हम लोग स्वर से राग को पैचानते हूँ चीज़ा totally wrong concept स्वर से राग जब तक स्वर है तब तक राग नहीं है स्वर जब सूर बनता है तब राग आता है सारे गा सारे का सारे का अब बुलिए कैसे सा है यो कैसे रे है सारे का सारे का ये तो ना सा है ना रे है ना का कोई भी राग ये तो दर्बाड चोड़िए कि सारे सारे दुसरा राग बन गया ना रड़ी ना रड़ी गारे जान पुरी कारे सा रे माप गा, गारे सा तुरे दर्बरी जानपुरी क्योंकि ये रे नहीं है ये दर्बरी का और जानपुरी का सूर है सारे गार सदाने पाँ साव पा भी नहीं है, सा भी नहीं है, रे भी नहीं है, गा भी नहीं है सब मिला के है I would say the humanity of the ragas the humanity of the ragas kidney, heart, liver, lung, pancreas, daat, chool, bal हम Bengali में chool बोलते है, ठीक है सब कुछ मिला के एक इंसान है अब post-mortem करोगो तो वही मिलेगा लेकिन हर एक इंसान अलग है कैसे अलग है? वह उन इंसान से मिल की ही पता करना पड़ता है आप ऐसे किसी भी एक लोग, अगर आप दरवारी का गंधार ले लिया तब मतलब मैं आप से आपका pancreas ले लिया ओ, यह आदमी का लिवर इतना अच्छा है बहुत अच्छा लगता उनसे मिल के कभी हमने बोला ऐसा क्या? लेकिन हम बोलते हैं, दरवारी का गंधार देखो तो दरवारी का गंधार मतलब आपका लिवर अब दरवारी को देखो तब लिवर भी है, लिवर नहीं है एक आदमी घुम रहा है लिवर नहीं है ऐसा नहीं है लेकिन लिवरी नहीं है बस आदमी का इंसानियत दरवारी का गांधर और आपकी पैंक्रिया स्थेन चीज़ है इसको समझे ठीक है और वो गुरु के सामने बैठ के चरन पे बैठ के सेखना पड़ता है कि कैसे हो रहा है फिर उसको जाचना सुनना अभी एक चीज़ हुआ है अभी आपको सुनने का एक्जम्पल मिलने का बहुत चांसे मिल गया क्योंकि बड़े बड़े उस्तादों का हमको रिकॉर्डिंग अभी अभी अविलेबल है आप सुनिये जाच कीजी और गुरू जो बोल रहे है उसको सुन के रियास कीजी गुरू का चिंता फिर आपका सोच फिर उस्तादों का सुनना ये तीन एक साथ मिला के अपना खुद जगा तयार होता है ठीक है वो अलग ऐसा ही होता है क्योंकि सुर जितन तक रहेगा जब तक रहेगा सुर तब तक आपको समझ नहीं आएगा जब सुर होगा तब आपको समझ आएगा कि ये आदमी भेज खाता है ये आदमी नॉन भेज खाता है अदमी एक ही है लेकिन उसके साथ आपको टाइम बिता के मालूम पड़ेगा कि ये रात को जल्दी सो जाता है ये देर रात तक जाता है That is I always say like Humanities of Raga Humanity of Raga राग के इंसानियत, राग के habits ठेक है? और बुलिया मैंने करीब 6-8 महिने से एक काम शुरू किया है क्योंकि YouTube में मैं देखता था कि बहुत online learning का channels है कुछ-कुछ लोग सिखाते हैं लेकिन इतना confusing और गलत information कभी-कभी आते हैं मैं एक दिन सुनके बहुत गुस्सा हो गया कि एक तम गलत चीज़ जो कि गाने से बतलब शरू नाश हो सकता है ऐसे ऐसे चीज़ भी बता रहे हैं तो जाके मैं ने फिर सोचा कि जो कि गुरू से सीखने को मिला कुछ-कुछ जितना मेरा बस की बात है थोड़ा-थोड़ा करके मैं शेयर करना शूरू किया पिछले छे मैने से यूट्यوب में फ्री क्योंकि मुशिक ऐसा चीज़ है कि मैं जब आए थे लेके नहीं आए थे यहां से सείका और मैं जब चले भी जाएंगे तो लेके नहीं जाएंगे छोड़की जाना है बस कुछ दिन मेरा music करके मैं ले रहा और उससे कुछ पैसा भी मिलता है तो इसके लिए service के तौर पे मैंने ये काम थोड़ा शुरू किया है कि YouTube में music learning videos थोड़ा थोड़ा करके मैंने कोशिश करता हूँ जब time मिलता है मैं करता हूँ तो अगर आपको time मिले कभी देखना हो सके कुछ कुछ सवालों का अंसर आपको वहां से भी मिल सके ठीक है बहुत अच्छे रही है और दिपक भाई को क्या बोलो एक जोड़दार उनके लिए हिमांगशु जी आपको भी प्रणाम आपने इतना प्यार इतना सब कुछ दिया I am really grateful I am really grateful मन से बोल रहा हूं Shushmita दिदी तुमा के की बोलभो You are always like as my own दिदी प्रणाम Shadda जी Chudeshna दिदी Kapunda जारा जारा आची यहां पर जो जो है सब को नमस्कार और बहुत बहुत नमस्कार तुम लोग को भी क्योंकि तुम लोगी आगे जाके हमारे यह म्यूजिक जो है इंडिया का म्यूजिक कोने कोने में दुनिया के कोने कोने तुमारे हाथ से जाने वाले है Maybe in 5, 10, 15 years You will be The savior of our music तो आप सब को भी मेरा बहुत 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 प्रणाम बहुत ही subject को आगे लेके जाए The subject needs you Music needs you ठीक है? दन्यवाल Anul जी हमारे पास शब्द नहीं है आपके आपहर विक्त करने के लिए आपने इतना सुगम रीती से, इतना सरल रीती से और इतना गहन जो विशा है उसको आपने चर्चा में लिया और इतनी सुक्ष्म बातें हैं लए और ताल की और टाइम की उसको आपने बहुत अच्छी तरह से बच्चों के साथ डिसकस किया उनके मन में जो भी कुछ प्रश्ण होंगे और धीरे धीरे उठेंगे प्रश्ण उठना बहुत जरूरी है यह आपने कहा है और इस चर्चा से भी प्रश्ण उठते हैं मन में और जब प्रश्ण उठते हैं तो उसका समाधान कोई न कोई गुरू आके आपके जैसे गुरू आएंगे या और भी अच्छे लोग हैं कहीं न कहीं से आपको समाधान मिलता है और यही हमारा उद्देश है कारेश आला करने का और इसके लिए मैं बहुत रिदे से आपका आभारी हूँ कि आपने बहुत सहचता से हमारा वंत्रेंट स्विकार करके और हमारे स्टूडेंट्स को उनकी जो भी उनके मन में जो भी क्वैरीज हैं उसको बहुत अच्छी तरह से आपने समझाया और हमारी जो वाइस चांसलर मेडम है मैं उनका भी आभार वेक्त पहले से पहला तो उनहीं का आभार वेक्त करता हूँ कि उन्होंने ये हम लोगों को एक प्लेटफॉर्म दिया हम लोगों को एक आवसर दिया और के बियार की जो सुश्मेताजी और उनका पूरा टीम जो है टीम एंथम बिलाई और आप देखिए कि एक स्टील सिटी है वो और एक ये खेरागड की मर्दू भूमी है अग्दम कुमल भूमी और वो स्टील सिटी है वहां से हमारे लिए आपने संगीत के सेवा करने के लिए आप लोग दोड़े चले आए हैं ये बहुत अच्छी बात लगी हमको और हमेशा हम लोग आपके लिए हम लोग तब पर रहेंगे जो भी हम लोगों से बन पड़ेगा आपका सहयोग करने के लिए दीपक को भी बहुत बहुत आशिरवाद और उन्होंने भी अपनी जगह अपनी पक्की कर ली है स्टेज पर बहुत अच्छा लग रहा है और ये शुरुवात है अभी आप लोगं को भी बहुत-बहुत आशिरवाद और इसी तरह से आप लोग करते रहेंगे तो आगे सच मुछ आगे आपकी प्रगती भी अवश्य है सभी को शुप कामना है धन्यवाद